जीवन उनका दर्शन उनका संदेश काल जीवी है और काल जई भी वे आज भी उतना साल्थक है जितना कल था तो आईए आज की इसकारिकरम का शुभारम कलते हैं युग दृष्टा संत्रविदाज जी के आशिरवात के साथ उनकी वन्दन के साथ और मैं माननीय पृदान मंत्री जी से निवेधन करते हूं कि सद्ट गुरू शिरी रविदाज जी को अपने शहादधा सुमन भीट करें पुशपांजली के साथ हम आज के सकारिकरम का शुभारम कलते हैं कि माने नीव दान मंद्री जी अपने श्रदासुमन पींट करते हुए नमन करते हुए वंदन के साथ साथ हमारे आदनी राजय पाल महादय और हमारे यशयस्वी मुखे मंत्री शिरी शिवराथ सिंग जोहां जी दिवी सजनो आज बुंदेल खंड की ये भूवी चहक रही है महक रही है प्रफुलत मैसूस कर रही है क्योंकि कभी जिस धर्ती पर मध्ययोग की धनसादना के लोगनायक गुरु रविदास जी चले थे इस धर्ती को उन्होंने चरंसपर्श किया था नत्मस्तक किया था आज अनुसरन करने वाले इस सदी के महान लोगनायक हमारे माननिय प्रधानमंत्री जी ने उनके भव्य मंदर की अधार्श्रेला रखिया उसका भूमी पूजन किया है और इसका भूमी पूजन कर माननिय प्रधानमंत्री जी ने नाकेवल संत्रविदास जी को भव्य श्रधान जी है पर इसके साथ साथ भारत के मानचित्र पर सागर के बढ़तुमा को पवित्र पावन भूमी के रूप में सुशोवित किया है तो आई एक बार पुना इस सम्मान और सोगात के लिए प्रधान मंत्री जी को अभार व्यक्त कते हुए उनका स्वागत कते हैं और मैं निवे कर बाद काता है और महीं हमारे यशाषवी मुखे मंत्री शिरी शिवराज सिंह चुहान जी निवेदन करती हुए प्रधान मंत्री जी का हम सभी की तरफ से बुंदर इल्खंट के सभी लोगों की तरफ से उनका स्वागत करें पुश्प गुट बेच कर ऐसा है आज साथ है आपके सेदी हास एक अफसर पर एक विशेष मृती चिन भेंट कर प्रदान मंतर जी को अभार ब्यक्त करते हैं मानेनी मुखे मंतरी जी से मैं निवेदन करती हूं कि संत्र अविदास जी मंदर और कला संग्राले का मॉडल वे प्रदान मंतरी जी को भेंट करें अभी अभी जैसा कि आपने अपने स्कीन पर भी देखा मानेनी प्रदान मंतरी जी ने इसका भूमी पूजन किया हम सभी बुंदेल वासियों को एक सोगात एक भेंट दी हमारे परम पूजनिये संट शुरुमनी रविदास जी को मान समान भवेश्र दाजली और मैं मुखे मंतरी जी से निवेदन करती हूं कि संट रविदास जी की एक पुस्तक प्रदान मंतरी जी को भेंट करें संट रविदास की जीवनी एवम पदावनी माननी प्रदान मंतरी जी को अब संट रविदास जी पर पुस्तक भेंट की जा रही है माननी मुखे मंतरी जी द्वारा संत्रेदास की जीवनी एवं पदावली सबी संत्रविदास जी के भक्तों की तरव से समर्थों की तरव से इलाखों अनुआईयों की तरव से हम प्रधान मंतरी जी को पुना धन्यवाद करते हैं देवी सजनो मानिनी मुख्यमंत्र जी के दृष्टिकोन और नितित ने लगतार हमारे समाज में मध्यपरदेश में एकता सामप्रदाइक सद्भाव और अध्यात्मिक मूल्यों को बढ़ावा देने पर जोड दिया है अनेक हिद्गराही मूलक योजनाओं को लागू किया है तो आज के इस एतिहास एक अफसर पर आप सभी के नेता हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री शिरी शिवराद सिंग चोहान जी को मैं आप सभी के तालियों के बीच आमंत्रित करती हूँ उनके स्वागत संबोधन के लिए बुलिय भारत माता की संत श्रोमनी रविदास महराज की हम सब के स्वाभाग्य से आज मद्द प्रदेश और बुंदेल खंड की धरती पर संत रविदास जी के मंदिर इसमारक के लिए भूमी पूजन करने पधारे हमारे प्रिये एसस्वी प्रधान मंत्री दुनिया के सरवाधिक लोग प्रिये नेता सम्मानी स्रीमान नरेंद्र मोदी जी एक बार दौनों हाथ उपर उठाके तालियां बजा के स्वागत कीजे अभिनंदन कीजे हमारे राजपाल आधरनी मंगु भाई पटेल जी कैंद्री मंत्रीगन विरेंद्र कुमार जी योत्रर दितिसिंदिया जी स्रिप्राद पटेल जी मद्पदेश सरकार के सभी सहोगी मंत्रीगन हमारे मंग पर विराजमान सभी साथीगन बहनों भाईयों सबसे पहले तो मैं मा भी चाहता हूँ हम बैठने की परियाप्त व्यवस्था नहीं कर पाए जितनी भीड अंदर है उससे ज़्यादा भीड बहर सडकों पर जन्समुद्र उम्डा हुआ है आज का दिन मद्ध प्रदेश के लिए बुंदेल घंड के लिए और सागर के लिए स्वभाग्य का दिन है संत सुरोमनी रविदाजी महराज उनका द्यव्य बंदिर उनका भव्य बंदिर और उनका आलोकिक मंदिर इस धर्ती पर बनने बाला है बेहन और भाईयों हमने मिलके फैसला किया था रविदाज जियंती के दिन के सागर में बर्तुमा में रविदाज जी का भव्य मंदिर बनाया जाए और हमारा स्वभाग इसलिए के संत रविदाज जी के मंदिर के भूमि पूजन के लिए हमारे प्रिये प्रधान मंत्री स्रिमान दरेंद्र मोदी जी पधारे हुए हैं संत्र अविदार जी माराज भारत को जोडने वाले संत थे कोई जात नहीं पात नहीं उचा नहीं नीचा नहीं छोट वर सब संबसे कोई छोटा नहीं कोई बड़ा नहीं भक्ति कैसे करें कर्म कैसे करें इसका संदेश देने वाले संत रविदाश जी महराज उनके जीवन और दर्सन पर आधारित ये भव विस्मारक बनेगा और आने वाली पीडिया भी संत रविदाश जी को जानेंगी और उनके बताए मार्ग पर चलेंगी मेरे बहनों और भाईयों संत रविदाश जी के मार्ग पर चलकर सरकार चलाने वाले हमारे प्रधान मंत्री स्रिवान डरेंद्र मोदी जी संत रविदाश जी ने कहा था ऐसा चाहूं राज में जहां मिल ही सबही को अन और आज ये देश जानता है असी करो गरीब बेहनों और भाईयों को निसुल का अन्नी की विवस्ता की है तो स्रीमान मोदी जी नहीं की है और के बाल अन्नी नहीं जन्ता की जिन्द्गी की नियुनतमावस सकता है पूरी करने का काम प्रदान मंत्री आवास में गरीबों को मकान उदिला रसोई गैस कनेक्शन सोचाले बना के बेहनों को सम्मान देने का काम आइस्पान भारत योजना बना के गरीबों का इलाज कराना और बैक्सीन कोविड में बना के बैक्सीन लगा के दो सो करोड भारतियों के एक सो चालीस करोड भारतियों की जान बचाने का काम प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी जी ने किया है जो रविदाज जी ने कहा वो मोदी जी कर रहे हैं और मुझे कहते हुए गर्व है मोधी जी के आसिरवाद से और उनके बताए मार्क पर चलकर मध्ध प्रदेश भी आगे बढ़ रहा है हमें गर्व है कहते हुए कि एक करोर तीस लाख लोग गरीवी से मध्ध प्रदेश पे भी बाहर निकले हैं प्रधान मंत्री जी के सब्सक्राइब के कारण विकास कहने को कम आज भी रेल लाइन का दोहरी करन दाएजार करोल की सल गये हैं लेकिन और मैं प्रसन्यता का समाचारा आपको दे रहा हूं इसका लोकारपन तो आज होगा लेकिन बुदेल घंड बासियो प्रदान मंत्री जी ने ऐसे फैसले किये जो बुंदेल घंड की तस्वीर भी बदलेंगे और यहां की जनता की तकदीर भी बदल देगे बीना में पैट्रो केमिकल्स बीना रिफाइनरी पर आदारित पैट्रो केमिकल्स उत्पाद पर पचास जार करोड का निवेस आने बाला है मैं मोदी जी को हिर्दे से धन्यव पर कैन और बेतवा बहुत जल्दी काम प्रारंब होने वाला है और बीस लाख एकर जमीन में बुंदेल घंड में सिचाई होगी बुंदेल घंड की धरती पंजाब और हर्याना को मात करेगी चवालीस हजार करोड रुपे की योजना को पहार प्रदान मंत्री जी ने बुंदेल घंड की जंता को दिया है और कल संसद में जो हुआ वो अद्भोत और अब उत्पूरवे अंग्रेजों के बनाए कानून बदले जा रहे हैं और उनमें से एक अगर मासूम बिकिया के सा कोई दुराचार करेगा तो सीधा फासी के फंडे पे लटका दिया जाएगा है एक नए भारत का हुदाए प्रदान मंत्री जी के नेत्रत में हुआ है इसलिए मैं एक बार फिर उनका हिर्दे से स्वागत करता हूं लेकिन आप प्रदान मंत्री जी से आग रह कीजिए कि ब मीना रिफाइंडी पर आधारित पेट्रो केमिकल उत्पाद का जव उसका स्वारम होगा तब भी माननी प्रदान मंत्री जी पधारे ताली बजा के आभान कीजिए कैन वेत्वा के सिलान नास के लिए भी प्रदान मंत्री जी पधारे और प्रूजी तुम चंदन हम पानी जाके अंगंग बास समानी, एक बार फिर प्रवुदी तुम स्वामी हम दासा, ऐसी भक्ति करही रह दासा, संत स्रोमनी, रविदाश जी महराज के चरणा में प्रणाम करते हुए, जल्दी ये भव्वे मंदिर हमें मिलेगा, जो बुंदेल घंड की प्रतिष्ठा को और बढ आएगा और उनकी किरपा हम पर बरसेगी, इनी सब्दों के साथ, बहुत बहुत धन्यवाद, मेरी माटी, मेरा देश, और हर घरत रंगा फैराने का भियान, जो आवान प्रधान मंत्री जी ने कहा है, हम भी मद्ध प्रदेश में हर घरत रंगा फैराएंगे, बोलिया सब मेरा साथ बोलिया भारत माता की, बहुत बहुत धन्यवाद, अधिज़र निज़र अधिल कर सकेंगे देवी सचनों अपने नित्यत की माणुःम से प्रधान वंन्त्री जी भारत की ृति हला सक टे और अधनक सबूने को बरावन देने के साथ देश को अधुनिक भगतीशीन भविश्य की vorbere ले जाने में भी अथक प्रियास कर रही हैं जिससे हम एक उच्छ सिद्धान्तों वाला प्रगितिशील भारत का निर्मान कर सकें और इसी दिश्या में आज लगबक एक अजार करोड उपे की लागत के संद्धालिस किलोमेटर के मोरी कोरी विदीशा नौतिया पाकेज 1 चाल लेन तथा ही नौतिया में लूपाकेज 2 लेन सड़क परियोजना का शिला नियास किया जाएगा इसके साथ साथ आज बीना वासिय को भी एक सोगात मिल रही है बीना से कोटा के मध्धिर रेल मार का दो करन तो मैं मानने निया प्रधान मंतरीची से निवेदन करती हूं कि क्रिपया रिमोट का बटन दबा कर इस ट्राक डबलिंग का लोगार्पन करें और इसके साथ साथ सर्क पर योजना का भी शिलानियास करें करें वेलिंग प्रभन करें गार्प कया। अभूत पूर्व स्पीड और स्केल पर देश के कोने कोने में इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्मान और मॉडरन कनेक्टिविटी को बढ़ावा प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नित्वत्व में 2014 से विकास की ये यात्रा दिन रात जारी है इंफ्रास्ट्रक्टर यानि लोगों के जीवन में आसानी इंफ्रास्ट्रक्टर यानि व्यापार कारोबार में आसानी इंफ्रास्ट्रक्टर यानि रोजगार के लाखों नए अवसरों का अंदर मान और इंफ्रास्ट्रक्टर यानि तेज विकास तेजी से विकसित होने की ओर कदम बढ़ा रहे भारत की इस यात्रा का मध्धिप्रदेश भी एहम भागीदार है जहां कई इंफ्रस्ट्रक्चर परियोजनाएं पूरी हो चुकी हैं और कई पर तेजी से काम हो रहा है इसी कड़ी में आज माननिये प्रधानमंत्री जी 4,000 करोड रुपई से अधिक की लागत की तीन रेल और सड़क परियोजनाओं का लोकारपण वा शिला न्यास कर रहे हैं आज लोकारपण होने बाली परियोजना है 288 किलोमीटर बीना से कोटा रेल लाइन डबलिंग का कारियर इससे राजस्थान और मध्यप्रदेश के धर्मल पावर प्लांट में कोईले की आपूर्ती ती व्रगती से होगी और लोगों को बिजली की निर्बाद आपूर्ती सुनिश्चित होगी साथ ही शिला न्यास हो रहा है चार लेन मोरी कोरी विदिशा हिनूतिया खंड सडक के निर्मान कारिका इससे राजधानी भोपाल से सागर तक डाइरेक्ट रोड कनेक्टिविटी होगी और यात्रा का समय लगभग एक घंटा कम हो जाएगा हिनूतिया महिलुवा सडक खंड के दो लेन विद बेवड शोल्डर के निर्मान कारिका भी शिला न्यास हो रहा है जिससे भोपाल से अशोक नगर, चंदेरी एवं जासी तक डाइरेक्ट कनेक्टिविटी मिलेगी जिससे इस रूट पर यात्रा करने वालों का समय बचेगा सहुलियत बढ़ेगी इम परियोजनाव से शेत्र के सांस्क्रितिक स्थलों जैसे उदैगिरी गुफाओं वाले मंदिरों साची के बौध स्थूप तक बहुत सुगम होगी परटन को बढ़ावा मिलेगा यहां के फर्टिलाइजर, पेट्रूलियम, सिमेंट, इलेक्ट्रिकल ट्रांस्फॉर्मर, चंदेरी सिर्फ जैसे उद्योग एवं जन जाती कला को देश भर के बड़े बाजारों तक पहुच मिलेगी और रोजगार के अफसर भी बढ़ेंगे अमरित काल में डबल इंजन सरकार, मध्यप्रदेश की सामाजिक आर्थिक सम्रिधी और अन्वरद सर्वस्परशी सर्वांगीर्ण विकास के लिए पूरी तरह से प्रतिबद्ध है तो देवी सहजनों इन दोनों पड़ी ओजनाओं के माध्यम से माध्यप्रदेश की विकास यात्रा को और अधे गदी मिलेगी प्रगिती मिलेगी देवी सहजनों इसे आप एक सुखद सन्योगी कहेंगे कि संत रविदास जी की विचारकी का अनुसरन करने वाले हमारे माननी प्रधान मंत्री जी संत रविदास जी की पवित्रपावन जन्मभूमी वारन नसी से सांसद भी है और उनी की तरह सुधार और नवप्रवर्तन की भावना को केंदर में लाते हुए प्रधान मंत्री जी ने गरीबों, किसानों, महिलाओं, अनुसूचे जाती, जन्जाती एवंवंचित समाज को सशक्त बनाने के लिए भी अथक प्रियास किये हैं और इस मंदिर का निर्मान कर इस भूमी की सांस्कृतिक और एतिहासिक विरासत के पुनजागरन को बढ़ावा देने के साथ साथ सबी लोगों को उनका अधिकार देने, मानव धर्म को स्थापित करने और भारत को एक बार फिर से विश्व गुरू बनाने का एक पंध प्रधान का सपना, संकल्प और अपने 140 करोड के परिवाजन के साथ एक वादा है तो हीदे की गहराईओं के साथ प्रधान मंत्री जी का पुना शुक्रिया करते हुए अभार्वय करते हुए मैं प्रधान मंत्री जी से निवेदन करती हूँ ने आमंतरत करती हूँ उनके अमरत वाजन के लिए भारत माता की, भारत माता की, कारकम्य उपस्थित, मध्य प्रदेश के राजपाल, श्रिमान मंगुबाई पटेल, मुख्यमंत्री, श्रिमान स्विवराज्ची चौवान, केंद्रिय केबिनेट के मेरे सयोगी, त्रि विरेंद्र खटी जी, जोतिरादित्य सिंधिया जी, प्रणलाद पटेल जी, मध्य प्रदेश सरकार के मंत्री गण, सभी साउसत, अलग-अलग स्थानों से बधारे, सभी पुझ्य संतगर्ण, और विशाल संख्या में आये हुए, मेरे पैरे भाई और बहनों, सागर की धर्ती, संतों का सानिध्य, संत रविदाश जी का अशिरवाद, और समाज के हर्ग वर्ग से, हर कोने से, इतनी बड़ी संख्या में आशिरवाद देने के लिए आये हुए, आप सब महनुभाव, आज सागर में समरस्ता का महा सागर उम्ड़ा हुआ है। देश की इसी साजी संस्कृती को और सम्रद्ध करने के लिए आज यहां संत रविदाश मारक एवं कला संग्रालय की नीव पड़ी है। संतों की कृपा से कुछ देर पहले मुझे इस पवित्र समारक के भूमी पुजन का पुन्य अवसर मिला है। और मैं काशी का सांसद हूँ और इसलिए यह मेरे लिए दोहरी खुशी का अवसर है। और पुज्य संत रविदाश जी की आशिरवाद से मैं विश्वाद से कहता हूँ कि आज मैंने सिलान्यास किया है। एक डेड़ साल के बाद मंदिर बन जाएगा तो लोकारपण के लिए भी मैं जरूर आऊँगा। और संत रविदाश जी मुझे यहां अगली बार आने का मुकत देने ही वाले है। मुझे बनारस में संत रविदाश जी की जन्मस्तली पर जाने का कई बार सौभाग्य मिलाया है। और अब आज मैं यहां आप सब के सानिज्य में हूँ। मैं आज सागर की इस धर्ती से संत सिरोमणी पुझे रविदाश जी के चर्णों में नमन करता हूँ, उन्हें प्रनाम करता हूँ। भाई और बेनों, संत रविदाश मारक एवं संग्रहाले में भव्यता भी होगी और दिव्यता भी होगी। ये दिव्यता रविदाश जी की उन सिक्षाओं से आएगी, जिने आज इस मारक की निव में जोड़ा गया है, गड़ा गया है। समरस्ता की भावना से ओतप्रोत, बीस हजार से ज़्यादा गाउं की, तीन सो से ज़्यादा नदियों की, मिट्टी आज इस मारक का हिस्सा बनी है। एक मुठी मिट्टी के साथ साथ, MP के लाखों परिवारों ने समरस्ता बोज के लिए एक-एक मुठी अनाज भी भेजा है। इसके लिए जो पांच समरस्ता यात्राएं चल रही थी, आज उनका भी सागर की धर्ती पर समागम हुआ है। और मैं मानता हूँ कि इस समरस्ता यात्राएं यहां खत्म नहीं हुई हैं, बलकि यहां से सामाजी समरस्ता के एक नए यूग की शुरुवात हुई है। मैं इसकार के लिए मद्धपदेश सरकार का अभिनंदन करता हूँ, मुक्मंत्री भाई सिवराज जी का अभिनंदन करता हूँ, और आप सभी को बधाई देता हूँ। साथियों, प्रेणा और प्रगती, जब एक साथ जुड़ते हैं, तो एक नए यूग की नीव पड़ती है। आज हमारा देश, हमारा एमपी इसी ताकत के साथ आगे बढ़ रहा है, इसी क्रम में आज यहां कोटा बीना सेक्शन पर रेल मारके दोहरी करण का भी लोकारपन हुआ है। नेशनल हाइवे पर दो महत्पुण मारकों का सिलान्याद भी किया गया है। विकास के ये काम सागर और आसपास के लोगों को बहतर सुविधा देंगे। इसके लिए मैं यहां के सभी भाई बैंडों को बहुत बहुत सुपकामनाई देता हूँ। साथियों संत्रविधास मारक और संग्रहावे की नीव एक ऐसे समय में पड़ी है जब देश ने अपनी आजादी के 75 वर्ष पूरे किये हैं। अब अगले 35 वर्षों का अमरित काल हमारे सामने है। अमरित काल में हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपनी विरासत को भी आगे बढ़ाएं। और अतीत से सबग भी लें। एक राष्ट के रूप में हमने हजारों वर्षों की यात्ता की है। इतने लंबे कालखन में समाज में कुछ बुराईयां आना भी स्वाभाविक है। ये भारतिय समाज की ही शक्ती है कि इन बुराईयों को दूर करने वाला समय समर पर कोई महापुरोष, कोई संत, कोई ओलिया इसी समाज से निकलता रहा है। रविदाजी ऐसे ही महान संत थे। उन्होंने उस कालखन में उस कालखन में जन मरिया था। जब देश पर मुगलों का शातन था। समाज, अस्तिर्ता, उत्पिडन और अत्याचार से जूज रहा था। उस समय भी रविदाजी समाज को जागरित कर रहे थे, समाज को जगा रहे थे। वो उसे उसकी बुराईयों से लड़ना सिखा रहे थे। संत्रविदाजी ने कहा था, जात पात के फेर मही, जात पात के फेर मही, उर्जी रही सब लोग, मनुस्ता को खात हुई, रही दास जात कर रोग। अर्थात, सब लोग, जात पात के फेर में उल्जे हैं, और ये बिमारी मानुता को खा रही है। वो एक तरफ सामाजी कुरुतियों के खिलाब बोल रहे थे, तो दूसरी तरफ देश की आत्मा को जगजोर रहे थे। जब हमारी आस्ताओं पर हमले हो रहे थे, हमारी पहचान बिटाने के लिए, हम पर पाबंदियां लगाई जा रही थी। तब रही दाज जी ने कहा था, उस समय मुगलों के कालखन में ये हिम्मत देखिए, ये राष्ट भक्ती देखिए, रही दाज जी ने कहा था, पराधिन ता पाप है, जान लेहुरे मीत। रही दास पराधिन सव, कौन करे है प्रीत। यानि पराधिन ता सबसे बड़ा पाप है, जो पराधिन ता को स्विकार कर लेता है, उसके खिलाप जो लड़ता नहीं है, उससे कोई प्रेम नहीं करता। एक तरह से उन्होंने समाज को अत्याचार के खिलाब लड़ने का होसला दिया था। इसी भावना को लेकर छत्रपति वीर सिवाजी महराज ने हिंद भी स्वराज की नीव रखी थी। यही भावना आजादी की लड़ाई में लाखो लाख स्वादिंत सेनानियों के दिलों में थी। और इसी भावना को लेकर आज देश गुलामी की मानसिक्ता से मुक्ति के संकल्प पर आगे बढ़ रहा है। साथियों रहिदास जी ने अपने एक दोहे में कहा है और अभी सिवराज जी ने उसका उलेग भी किया। ऐसा चाहू राज में ऐसा चाहू राज में जहां मिलई सबन को अन छोट बड़ों सब संबसें रहिदास रहे प्रसंद। यानि समाज ऐसा होना चाहिए जिसमें कोई भी भूखा न रहे। चोटा बड़ा इससे उपर उठकर सब लोग मिलकर साथ रहे। आज आजादी के अमरित काल में हम देश को गरीबी और भूख से मुक्त करने के लिए प्रयास कर रहे हैं। आपने देखा है कोरोना की इतनी बड़ी महामारी आई। पूरी दुनिया की व्यवस्ताएं चर्मरा गई ठप पड़ गई। भारत के गरीब तबके के लिए दलीत आदिवासी के लिए हर कोई आशंका जता रहा था। कहा जा रहा था कि सौ साल बाद इतनी बड़ी आपदाई है। समाज का ये तबका कैसे रह पाएगा। लेकिन तब मैंने ये ताय किया कि चाहे जो हो जाएं मैं मेरे गरीब भाई बहन को खाली पेट सोने नहीं दूँगा। दोस्तों मैं भली भाती जानता हूं कि भूखे रहने की तकलीव क्या होती है। मैं जानता हूं कि गरीब का स्वाभिमान क्या होता है। मैं तो आपके ही परिवार का सदश्य हूँ। आपका सुखदुख समझना मुझे किताबे नहीं दूननी पड़ती। इसलिए ही हमने प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना शुरू की असी करोड से जादा लोगों को मुप्त राशन सुनुशित किया। और आज देखिए हमारे इन प्रयासों की तारीप पूरी दुनिया में हो रही है। आज देश गरीब कल्यान की जितनी भी बड़ी योजनाय चला रहा है। उसका सबसे बड़ा लाप बलीत पिछडा आदिवासी समाज को ही हो रहा है। आप सब अच्छे से जानते हैं पहले की सरकारों के सबाएं जो योजनाय आती थी वो चुनावी मौसम के हिसाब से आती थी। लेकिन हमारी सोच है कि जीवन के हर पड़ाव पर देश, बलीत, बंचीत, पिछडे, आदिवासी, महिलाएं इन सब के साथ खड़ा हो। हम उनकी आशाओं, आकांख्षाओं को सहारा दें। आप देखिए, जरा योजनाओं पर नजर करेंगे तो पसा चलेगा। बच्चे के जन्रिकम का समय होता है, तो मात्रू बंदना योजना के जरिए, गर्बवती माता को छे हजार रुपिय दिये जाते हैं ताकि मा बच्चा स्वस्त रहे। आप भी जानते हैं कि जन्म के बाद बच्चों को बिमारियों का संक्रामक रोगों का खत्रा होता है। गरीबी के कारण दलीत आदिवासी बस्तियों में इनकी सबसे ज्यादा मार होती है। आज नवजाद बच्चों की पूरी सुरक्षा के लिए मिशन इंद्र धरूष चलाये जा रहा है। बच्चों को सभी बिमारियों से बचने के लिए तीका लगे ये चिंता सरकार करती है। मुझे संतोज है कि बीते वर्षों में साड़े पांच करोड़ से अधिक माताओं और बच्चों का तीका करण किया जा चुका है। साथियों आज हम देश के साथ करोड़ भाई बहनों को सिकल सेल एनीमिया से मुक्ति के लिए अभियान चला रहे हैं। देश को दोहजार पतीस तर टीबी मुक्त बनाने के लिए काम हो रहा है। काला जार और दिमागी बुखार का प्रपगोप दीरे दीरे कम हो रहा है। इन बिमारियों से सबसे ज़्यादा दलीत, वंचीत, गरीब परिवार वही इसके शिकार होते थे। इसी तरह अगर इलाज की जर्वत होती है तो आज शुमान योजना के जरिये अस्पतालों में मुक्त इलाज की व्यवस्ता की गई है। लोग कहते हैं मोधी कार्ड मिल गया है पांच लाख रुपिय तक अगर कोई बिमारी को लेकर के बिल चुकाना है तो यह आपका बेटा कर देता है। साथियों जीवन चक्र में पढ़ाई का बहुत महत्व है। आदेश में आदिवासी बच्चों की पढ़ाई के लिए अच्छे स्कूलों की ववस्ता हो रही है। आदिवासी छेत्रों में साथ सो एक लव्य आवासी स्कूल खोले जा रहे हैं। उन्हें सरकार पढ़ाई के लिए किताबे देती हैं। स्कॉलर्शिप देती हैं। मिड़े मिलकी ववत्ता को बहतर बनाये जा रहा है। ताकि बच्चों का अच्छा पोशन वाला खाना मिले। बेटियों के लिए सुकन्या समुर्दी योजना शुरू की गई है। ताकि बेटियां भी बराबर से और बराबरी से आगे बढ़े। स्कूल के बाद हार एजुकेशन में जाने के लिए SC, ST, OBC, यूतियों के लिए अलग से स्कॉलर्शिप की भवस्ता की गई है। हमारे यूआ आत्मंदिर भर बने। अपने सपनों को पूरा कर सके। इसके लिए मुद्रा लोन जैसी योजनाय भी शुरू की गई है। मुद्रा योजना के अब तक जितने लाभारती हैं उनमें बड़ी संख्या में SC, ST समाज के ही मेरे भाई बेहन है। और सारा पैसा बिना गरंटी दिया जाता है। साथियों SC, ST समाज को ध्यान में रखकर हमने stand-up इंडिया योजना भी शुरू की थी। stand-up इंडिया के तहट SC, ST समाज के विवाओं को आठ हजार करोड रुपिये की आर्तिक सहायता मिली है। आठ हजार करोड रुपिये यह हमारे SC, ST समाज के नव जमानों के पास गए हैं। हमारे बहुत से आदिवासी भाई बेहन बन संपदा के जरिये अपना जीवन यापन करते हैं। उनके लिए देश वन धन योजना चला रहा है। आज करीब 91 उत्पात को MSP का लाब भी मिल रहा है। इतना ही नहीं कोई भी दलीत, बंचीत, पिछडा बीना घर के नरहे हर गरीब के सर पे छत हो। इसके लिए प्रदानमत्री आवास भी दिये जा रहे हैं। गर में सभी जरूरी सुविदाय हो। इसके लिए बिजली कनेक्शन, पानी कनेक्शन भी मुप्त दिया गया है। इसका परणाम है कि ST ST समाज के लोग आज अपने पैरों पर खड़े हो रहे हैं। उन्हें बराबरी के साथ समाज में सही स्थान मिल रहा है। साथियों, सागर एक ऐसा जिला है जिसके नाम में तो सागर है ही। इसकी एक पहचान, 400 एकड की लाखा बंजारा जिल से भी होती है। इस धर्ती से लाखा बंजारा जैसे वीर का नाम जुड़ा है। लाखा बंजारा ने इतने वर्थ पहले पानी की एहमियत को समझा था। लेकिन जिन लोगों ने दसकों तक देश में सरकारे चलाई, उन्होंने गरीबों को पीने का पानी पहुचाने की जरुद भी नहीं समझी। ये काम भी जल जीवन मिशन के जरिये हमारी सरकार जोरों पर कर रही है। आज दलीद बस्तियों में, पिछडे इलाकों में, आदिवासिक शेत्रों में, पाइप से पानी पहुच रहा है। ऐसे ही लाखा बंजारा की परंपरा को आगे बढ़ाते हुए, हर जिले में 75 अमरित सरोवर भी बनाये जा रहे हैं। ये सरोवर आज जादी की भावना का प्रतीक बनेंगे, सामाजिक समरस्ता का केंद्र बनेंगे, साथियों आज देश का दलीत हो, वंचित हो, पिछड़ा हो, आदिवासि हो, हमारी सरकार उन्हें उचित सम्मान दे रही हैं, नए आउसर दे रही हैं। नहीं समाज के लोग कमजोर हैं, नहीं का इतिहास कमजोर हैं। एक से एक महान विपूतियां समाज के इन वर्गों से निकल कर आई हैं। उन्होंने रास्ट के निर्मान में असादर्ण भुमिका निपाई हैं। इसलिए आज देश इनकी विरासत को भी गर्व के साथ सहज रहा है। बनारस में संत्र अविदाज जी की जन्मस्थली पर मंदिर का संदरी करण किया गया। मुझे खुद उस कारकम में जाने का सवबागे मिला। यहां बोपार के गोविनपुरा में जो ग्लोबल स्कील पार्क बन रहा है। उसका नाम भी संत्र अविदाज के नाम पर रखा गया है। बाबा साथ के जीवन से जुड़े प्रमुख स्थानों को भी पंच तिर्ष के रुप में विक्सित करने का जिम्मा हमने उठाया है। इसी तरह आज देश के कई राज्यों में जन जातिय समाज के गवरव शाली त्यास को अमर करने के लिए मिज्यम बन रहे हैं। बगवान बिर्शा मुंडा के जन मदिन को देश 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 जन जातिय गवरव शाली त्यास के रुप में मनाने की परमपरा शुरू की है। मद्ध प्रदेश में भी हभीव गवंज रेलवे स्टेशन का नाम गौन समाज की रानी कमलापते के नाम पर रखा गया है। परमपरा को वो सम्मान मिल रहा है। जिसके ये समाज के लोग हकदार थे। हमें सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास के इसी संकल्प को लेकर आगे बढ़ना है। मुझे परोसा है, देश की स्यात्रा में संत्र विदाज की सिक्षा हैं, हम सब देश वास्यों के एक जूट करती रहेगी। हम साथ मिलकर बिनारु के भारत को विक्सित राष्ट बनाएंगे। इसी भावना के साथ आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद, बहुत-बहुत सुपकामना हैं, धन्यवाद। बहुत-बहुत धन्यवाद मानने पुलधान मंत्री जी आपके संबोदन ने हमारे सम्रिद इतिहास का संग्यान लेते हुए, ना कि विल हमारी सम्रिद सांस्कितिक विरासत को संदर्श्चित करने के महत्व को रिकांकित किया, बलकि हमारे विवित समाज में एकता पुलधा को भी बढ़ावा देने की अविशक्ता पर जो दिया, देविय सज्च नो एक बार हाथ उपर करकर मानने प्रधान मंत्री जी का तालियों के साथ पुना अभार व्यक्ट करते हैं, बहुत-बहुत धन्यवाद मानने प्रधान मंत्री जी आपके मार्ग दशन के ल बहुत-बहुत धन्यवाद मंचसीन सभी हमारे नेता गन का भी बहुत-बहुत धन्यवाद दिवी सज्च नो आफ से जी आपके मार्ग देविय।